इनके खिलाफ भारत ने अब तक जो नहीं किया था वो कर दिया है। क्या है ड्रैगन स्क्वाड जिसे उतार दिया है और वो भी मलक्का स्ट्रेट में। तो वहीं 572 एयरक्राफ्ट कैरियर को तैयार कर रहा है। जानेंगे यहाँ क्या चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ अचानक से इजराइल का गुस्सा क्यों फूटा है और गुस्से में आकर इजराइल ने खत लिखे हैं भारत को। जानेंगे सब कुछ क्या चल रहा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत सारी चीजें चल रही है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। कहते हैं ना, कभी भी बोलो तो बहुत सोच समझ कर बोलो, वरना कुछ चीजें इतनी ज्यादा मुसीबत लेकर आती हैं जिसकी व्याख्या नहीं हो सकती है। इजराइल और भारत के साथ क्या है ना, दोनों की दोस्ती बहुत तगड़ी वाली रही है और ये बहुत पुरानी भी रही है। इजराइल ने भारत की मदद 1971 में भी की थी, भारत की मदद 1999 में भी की थी। पुराना इतिहास उठाकर देखेंगे तो इजराइल हमारे साथ खड़ा रहा है। एक मौका ऐसा आया है जब इजराइल साथ खड़ा रहा है लेकिन रूस साथ खड़ा नहीं रहा है, पर फिर भी इजराइल का साथ हमें मिला है। तो ऐसी कोई भी बात जो आपको आपके सबसे अच्छे और रणनीतिक दोस्त से दूर कर दे वो नहीं कही जानी चाहिए। अभी का क्या सीन है ना, अभी के सीन में पूरी दुनिया ना दो पार्ट में बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक पार्ट है जो इजराइल के साथ है तो एक पार्ट है जो इजराइल के खिलाफ है। और सबसे बड़ी चीज है एंटी सेमिटिज्म, ये बहुत बड़े पैमाने पर फैल रहा है। और आपको बता दें, ऐसा नहीं है कि इजराइल इन सारी चीजों पर ध्यान नहीं दे रहा है, कौन उसके बारे में क्या बोल रहा है और क्या नहीं बोल रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, एलन मस्क इजराइल जा रहे हैं और क्यों जा रहे हैं, तो माना जा रहा है कि इजराइल की तरफ से हड़काने के बाद और बड़ी-बड़ी कंपनियों ने जब ट्विटर पर कह दिया कि हम तुम्हारा ट्विटर, जो कि आजकल एक्स कहलाता है, इस पर एडवर्टाइजमेंट नहीं देंगे, तो घबराए हुए एलन मस्क पहुंच रहे हैं इजराइल मान मनोबल करने के लिए, ताकि इनका बिजनेस बर्बाद न हो। अब एलन मस्क ने ऐसा क्या कर दिया था, तो आपको बता दें, एलन मस्क ने एक ट्वीट के जवाब में बस इतना लिख दिया था कि सही कहा आपने, और ये चीज बहुत ज्यादा भारी पड़ी थी। स्क्रीन पर देख सकते हैं ये ट्वीट। एक बंदे ने सोशल मीडिया पर ये कहा कि जो यहूदी लोग होते हैं ये गोरे लोगों से नफरत करते हैं, और इसके नीचे एलन मस्क ने बिना सोचे समझे अपने पुराने वाले अंदाज में ट्वीट कर दिया कि हाँ तुम सही कह रहे हो, और यही चीज बवाल का कारण बन गया। अब इस चीज को लेकर बड़ी-बड़ी कंपनियों ने एलन मस्क को कहा कि हम आपको नहीं देंगे एडवर्टाइजमेंट और बड़ी बड़ी कंपनियों ने मना कर दिया, जिसके बाद एलन मस्क को होश आया कि एलन मस्क ने कुछ गलत कह दिया था। स्क्रीन पर आप देखिए आर्टिकल, एप्पल ने सस्पेंड कर दिया ट्विटर पर एडवर्टाइजमेंट देना, विज्ञापन देना। तो इनको समझ में आया कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गया है और जितनी जल्दी हो सके चीज़ों को सुधार लो तो उतना ही बेहतर होगा। तो एलन मस्क अभी जा रहे हैं रिश्तों को सुधारने के लिए और वापस से इजराइल के साथ दोस्ती करने के लिए। इजराइल इस वक्त अपने खिलाफ कोई भी इस तरीके की बात नहीं सुनना चाहता है। अब दोनों का अलग-अलग नज़रिया है, दुनिया दो नज़रिए में चल रही है। इजराइल का कहना है कि अगर आज की डेट में हम कठोर फैसले नहीं लेते हैं तो कल की डेट में हमारे अस्तित्व को लेकर खतरा है। उन्होंने दिखाया कि देखो, हमास ने एक अस्पताल के नीचे पूरा टनल सिस्टम बनाकर रखा हुआ है और अगर हम अल-शिफा अस्पताल पर एक्शन नहीं लेते हैं तो कल को क्या होगा, तब तो हमास कभी खत्म ही नहीं होगा। तो वहीं दुनिया का एक और वर्ग है जो कहता है कि चाहे जो कुछ भी हो लेकिन आपको हॉस्पिटल को छोड़ देना चाहिए था, आपको अस्पतालों के साथ ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए था। तो दुनिया के दो पक्ष हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कौन किसकी तरफ है। अगर समझ में ना आए तो इंसान को चुपचाप रहना चाहिए, न इधर बोलना चाहिए न उधर बोलना चाहिए। लेकिन भारत में क्या है ना, भारत में कुछ ऐसे नेता हैं जो अपना बयान देने से बाज नहीं आते हैं और यही किया है संजय राउत ने। इंडिया टुडे की इस खबर को देख सकते हैं। संजय राउत ने एक ट्वीट किया और ये ट्वीट इतना भारी पड़ गया कि इस ट्वीट के कारण इजराइल ने खत लिख दिए और इजराइल ने ये खत कोई साधारण नहीं बल्कि बहुत ही गुस्से में लिखा, क्योंकि कहा भी गया था कुछ ऐसा ही। अब इजराइल को इन्होंने क्या कहा था, इस ट्वीट को जरा ध्यान से देखिए। इन्होंने एक ट्वीट को रीट्वीट करते हुए कहा था हिटलर को लेकर कि हाँ जी, तब तो ये बात बिल्कुल सही है। अब ये जो बात है, इस बात के बाद गुस्से में आ गया इजराइल और इजराइल ने एक चिट्ठी लिखी, वो भारत के विदेश मंत्री को लिखी, यानी विदेश मंत्रालय को लिखी, और एक चिट्ठी लिखी जो कि भारत के लोकसभा स्पीकर को लिखी और इन्होंने कहा कि देखो इस तरीके का नहीं होना चाहिए। मैं वो बोलना नहीं चाह रही हूँ, स्क्रीन पर आप देख सकते हैं संजय राउत ने क्या ट्वीट किया और उसके बाद इस ट्वीट को डिलीट भी कर दिया गया। पर डिलीट करने से पहले ये इजराइल की नज़रों में आ गया और उसके बाद ये एक नए कंट्रोवर्सी को जन्म दे गया। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत एक बहुत बड़ी तैयारी कर रहा है और पाँच एयरक्राफ्ट कैरियर तैयार कर रहा है। आपको लगेगा मैंने ये क्या बोल दिया, ये तो कुछ गलत ही बोल दिया है। जी नहीं, ये बिल्कुल सही है। सबसे पहले तो भारत ने ड्रैगन स्क्वाड ये कह के एक युद्धाभ्यास किया है। नाम सुनकर ही आपको लगेगा कि भारत ने आखिर इस तरीके का युद्धाभ्यास क्यों किया। नाम से तो ये किसी चाइनीज युद्धाभ्यास की तरह लग रहा है। तो आपको बता दें, ये युद्धाभ्यास किया भी गया है चाइना के लिए ही, और पहली बार इस युद्धाभ्यास में शामिल किया गया भारतीय थल सेना, नौसेना, वायुसेना, कोस्ट गार्ड सभी को। और सभी को मिलकर क्या ट्राई करना था, जो चोक पॉइंट है स्ट्रेट ऑफ मलक्का को बंद करने की नौबत आए तो किस तरीके से स्ट्रेट ऑफ मलक्का को बंद किया जाएगा, इस चीज को लेकर इन्होंने यहाँ पर युद्धाभ्यास किया। A fifty Falcon airborne warning control और command system, front line Sukhoi thirty M K I, लंबी दूरी तक गहरी स्ट्राइक ड्रिल की गई है। अब इन सब के बीच में पाँच सौ बहत्तर एयरक्राफ्ट कैरियर क्या है तो आपको बता दें, ये जो अंडमान निकोबार समूह देख रहे हैं ना, ये आने वाले समय में भारत के लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है करीब पाँच सौ बहत्तर द्वीप, और ये ऐसे द्वीप हैं जिनको विकसित किया जा रहा है। जरा ध्यान से देखिए, द्वीप समूह का सबसे उत्तरी पॉइंट म्यांमार से सिर्फ 22 समुद्री मील दूर है। सबसे दक्षिणी पॉइंट इंडोनेशिया से सिर्फ 90 समुद्री मील दूर है। इसके अलावा ये द्वीप बंगाल की खाड़ी 6 डिग्री और 10 डिग्री चैनलों को कंट्रोल करता है। यहाँ से साठ हजार से ज़्यादा जहाज आया जाया करते हैं। भारत सरकार इन द्वीपों को बदल रही है ताकि इनका इस्तेमाल रनवे की तरह किया जा सके। यहाँ पर पनडुब्बी शिकारी पी एट आई उतर सके, यहाँ पर सुखोई थर्टी एम के आई उतर सके। वैसे आपको क्या लगता है, भारत का ये युद्धाभ्यास सही है या नहीं है? कमेंट कर अपना राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं नए वीडियो में नई खबर के साथ।